अस्ट्रेलिया में पकड़ा गया उत्रकोरिया का एजेंट आस्ट्रेलिया के सिद्नी शहर में एक शाक्स को उत्रकोरिया के लिए कथित तौर पर काम करने के आरोप में गिरफ़तार किया गया है उस्ट्रेलिया की फेडराल पुलिस का दावा है कि गिरफ़तार शाक्स उत्रकोरिया के इकॉनुमे के जेंट के तौर पर काम कर रहा था 69 वर्षिये चान हान चोई पर उस्ट्रेलिया से अवैद निर्यात का सौधा गराने और व्यापक विद्वन्स के हत्यारों की आपूर्ती से जुड़ी बातचीद में शामिल होने का आरोप लगाया गया है पुलिस का ये भी कहना है कि इस शक्स ने संयूक त्राश्ट्र और उस्ट्रेलिया दोनों के ही प्रतिबंधों का उलंगन किया है 30 साल से उस्ट्रेलिया में रह रहे चान हान चोई के खिलाफ दर्ज किया गया केस उस्ट्रेलिया के लिए अपनी तरह का पहला मामला है उत्तर कोरिया का हथियार कारेक्रिम उस्ट्रेलिया ने 1995 में ही व्यापक विध्वन्स के हथियारों को रोपने के लिए कानून बनाया था लेकिन तहली बार किसी के खिलाफ इसके तहट मामला दर्ज किया गया है अस्ट्रेलिया की पुलिस का कहना है चान हान चोई के उत्तर कोरिया के उच्छा अधिकारियों से संपर्प थे इसके सबूत मिले हैं उन्होंने चान हान चोई पर उत्तर कोरिया के हथियार कारेक्रम के लिए सौदय कराने का आरोप लगाया है इसमें बैलीस्टिक मिसाइल ट कर रहे थे उन पर उत्तर कोड़िया के कोईली को इंडोनेशिया और वियतनाम में खरीदारों को बेचने का सौधा कराने का भी आरोप लगाया गया है शनिवार रात को चान हान चोई को उनके घर से गिरफदार किया गया और उनके खिलाफ कुल 6 आरोप लगाए गये हैं रव रहे हैं पुलिस ने चान हान चोई को उत्तर कोरिया का एक ऐसा वफादार एजिंट करार दिया है जो ये मानते थे कि वो महान देश के हित में काम कर रहे थे साथ ही पुलिस ने इस बात पर भी जोह दिया कि गिरफदार शक्स ने ऐसा कुछ भी नहीं किया है जिससे आस्ट फिलहाल उन्हें जमानत देने से इंकार कर दिया गया है.